डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम Parts of Speech का पांचवें हिस्से की बात करेंगे जो कि है Adverbs. तो Adverbs क्या होता है या कितने प्रकार के होते हैं उसको समझने से पहले ये समझ लीजिए कि एडवर्ब होता क्या है। एडवर्ब वो होता है जो किसी एडजेक्टिव या वर्ब या ख़ुद एडवर्ब की विशेषता बताए, यानी कि या तो एडजेक्टिव या वर्ब या किसी एडवर्ब की विशेषता जो वर्ड बताए वो एडवर्ब कहलाएगा। इसके तीन प्रकार होते हैं। Number one simple adverb, number two interrogative adverbs, number three relative adverbs. अब सिंपल Adverbs की आठ शक्लें हुआ करती हैं। वो नंबर वन है adverb of time, adverb of place, adverb of manner, adverb of number, adverb of quantity, adverb of affirmation, adverb of negation, adverb of reason. तो इन सारे Adverbs को अब हम समझेंगे नंबर वाइज। तो आइए समझते हैं नंबर पहले नंबर से। आइए तो अब हम समझते हैं सिंपल Adverbs को। सिंपल Adverbs में हम जो है वो टाइम, जगह या किसी काम को करने का ढंग या उसका मैनर, ये सब चीज़ सीखेंगे। तो आइए सिंपल Adverbs की कुछ नंबर्स हैं उनको समझते हैं। जैसे एडवर्ब ऑफ टाइम, इससे हमें टाइम का पता चलेगा, समय का बोध होगा कि ये काम किस तरीके से किया गया। इसको एक एग्जांपल से समझा जाए, जैसे ही कम्स अर्ली, तो अर्ली यहाँ पर एक एडवर्ब है जो बताता है कि वो जल्दी आता है। दूसरा एग्जांपल है they will come soon, तो यहाँ पर सून बता रहा है कि वो जल्दी आएंगे। तो ये अर्ली और जल्दी जो है वो सिंपल Adverbs के एडवर्ब ऑफ टाइम, यानी कि ये टाइम बताएंगे, जल्दी, देर से, आज, कल, पहले, अब, ये सब जो बताएंगे उसको हम एडवर्ब ऑफ टाइम कहेंगे। कुछ Adverbs जो हैं वो एडवर्ब ऑफ टाइम हमने लिखे हैं यहाँ पर, उनको इस तरीके से देखा जा सकता है, जैसे some, tomorrow, today, late, now, ago, soon, never, since, daily, already, early, instantly and then. तो ये कुछ लिखे हैं, ये, अ, कह, ये, अ, एडवर्ब ऑफ टाइम कहलाएंगे। ये जो है वो किसी सेंटेंस में जब यूज़ होंगे तो ये एडवर्ब ऑफ टाइम कहलाएंगे। नंबर दो, सिंपल एडवर्ब का नंबर दो है या पार्ट है एडवर्ब ऑफ प्लेस। इससे हमें जगह का मालूम होगा, तो जिस सेंटेंस में ये आएंगे वो एडवर्ब ऑफ टाइम कहलाएंगे। वो इस तरीके से होंगे, इनको एग्जाम्पल से समझा जाए। जैसे चिल्ड्रेन are there, तो चिल्ड्रेन के बारे में बता रहे हैं, बच्चों के बारे में बता रहे हैं, कहाँ पर हैं, वहाँ पर हैं। तो दियर जो है यहाँ एडवर्ब ऑफ प्लेस है, तो चिल्ड्रेन are there, तो दियर यहाँ पर एडवर्ब ऑफ प्लेस हुआ। नेक्स्ट में देखा जाए you can get everywhere, You can get it everywhere, कोई चीज़ है उसके बारे में बता रहे हैं कि आप ये हर जगह पा सकते हैं। तो एवरीवेयर जो है वो एक एडवर्ब ऑफ प्लेस है, हर जगह के लिए इस्तेमाल हुआ है। एडवर्ब ऑफ प्लेस कुछ और होते हैं, उनको हमने यहाँ नोट किया है, जैसे here, there, in, out, up, within, away, without, near, below, forward, outside, inside, everywhere, backward, above, E T C. तो ये वर्ड्स अगर कहीं इस्तेमाल होते हैं तो ये एडवर्ब ऑफ प्लेस कहलाएंगे। नंबर तीन, सिंपल एडवर्ब का नंबर थ्री है एडवर्ब ऑफ मैनर। ये हमें उस काम को या किसी भी काम को जो किया जा रहा है उसका करने का ढंग बताएगा कि वो किस ढंग से किया गया है, तो इसको एडवर्ब ऑफ मैनर बोलेंगे। जैसे ही did this, किसी ने कोई काम किया, ही did this, उसने ये किया, ब्रेवली यानी बहादुरी से ही इस काम को किया, टफ काम था लेकिन उसने बहादुरी से इस काम को किया, तो ये एडवर्ब ऑफ मैनर आया, ब्रेवली जो इस्तेमाल हुआ है। दूसरे एग्जाम्पल में अगर देखा जाए तो यहाँ पर है स्लोली, जैसे I entered the room slowly, यानी कि मैं कमरे में दाखिल हुआ धीरे से, तो ये धीरे से जो है ये एडवर्ब ऑफ मैनर है, ये स्लोली। तो इन दोनों एग्जाम्पल से समझ में आया कि जहाँ पर इस टाइप के वर्ड्स होंगे तो वो एडवर्ब ऑफ मैनर कहलाएंगे। कुछ एडवर्ब ऑफ मैनर हमने यहाँ पर नोट किए हैं, जैसे sadly, slowly, probably, clearly, soundly, badly, quickly, well, certainly, bravely, hard, so, thus, E T C. तो ये कुछ हमने Adverbs ऑफ मैनर पर नोट्स किए हैं। अगर ये किसी सेंटेंस या वाक्य में आते हैं तो ये Adverbs ऑफ मैनर कहलाएंगे। तो आइए अब हम पढ़ते हैं सिंपल Adverbs का चौथा पार्ट, यानी कि adverb of number. Adverb of number से हमें मालूम होगा कि ये कितनी मर्तबा हुआ है या इसकी बारंबारता कितनी मर्तबा या दोहराना जो हमें बताएगा उसको हम एडवर्ब, एडवर्ब ऑफ नंबर बोलेंगे। जैसे ही ऑफन कम्स लेट, ये ऑफन जो है यहाँ पर एडवर्ब ऑफ नंबर है, ये बता रहा है कि वो कई बार लेट आता है, कई बार। तो ये कई बार जो है ये ऑफन जो है बताता है कि ये एडवर्ब ऑफ नंबर है। नम, दूसरे एग्जाम्पल में अगर देखा जाए तो I have done this twice, ये ट्वाइस जो है ये इसकी बारंबारता या दोहराना बता रहा है कि मैंने इस काम को दो बार किया है। तो एडवर्ब ऑफ नंबर जो है वो उसकी बारंबारता बताएंगे। कुछ Adverbs जो है हमने यहाँ पर लिखे हैं वो हैं जैसे once, always, again, rarely, seldom, thrice, never, secondly, thirdly, sometimes, frequently, E T C. तो ये वर्ड्स जो हैं अगर कहीं किसी वाक्य या सेंटेंस में मिलेंगे तो वो Adverbs ऑफ नंबर कहलाएंगे। तो सिंपल Adverbs का पांचवा हिस्सा है एडवर्ब ऑफ क्वांटिटी। तो एडवर्ब ऑफ क्वांटिटी हमें उसका परिमाण बताएगा या नतीजा बताएगा कि ये काम कैसे हुआ।
परिमाण या मात्रा बताएगा उसको हम एडवर्ब ऑफ क्वांटिटी बोलेंगे। जैसे एग्जांपल से समझा जाए इसको, you are quite is wrong, आप एकदम ही गलत हैं। तो क्वाइट यानी कि एकदम, यानी कि बिल्कुल गलत हैं। तो यहाँ बिल्कुल परिमाण या मात्रा बताए, तुम कितने गलत हो, ये बताता है कि तुम एकदम ही गलत हो। तो ये परिमाण बता रहा है कि तुम एकदम गलत हो या बिल्कुल गलत हो, तो you are quite wrong. Next example में अगर देखें हम, this is very interesting, very यानी कि बहुत, ये बता रहा है, ये बता रहा है कि this is very interesting यानी ये बहुत मज़ेदार है या बहुत दिलचस्प है, किसी के बारे में बता रहा है। तो ये वेरी यहाँ पर एडवर्ब ऑफ क्वांटिटी बता रहा है, जो बताना चाहता है कि ये बहुत इंटरेस्टिंग है या मज़ेदार है। तो कुछ Adverbs हमने यहाँ पर लिखे हैं जो कि एडवर्ब, Adverbs ऑफ क्वांटिटी हैं, जैसे enough, too, quite, any, almost, fully, very, rather, so, partly, as much, little, half, all together, E T C. तो ये वर्ड्स या ये वर्ड्स किसी भी सेंटेंस या वाक्य में लिखे होंगे तो ये Adverbs ऑफ क्वांटिटी कहलाएंगे। अब हम सिंपल एडवर्ब का छठा हिस्सा पढ़ेंगे, यानी कि एडवर्ब ऑफ अफर्मेशन। ये हमें सेंटेंस का जो है या वाक्य का स्वीकारात्मक भाव बताएगा कि वो स्वीकारात्मक यानी कि उसको, अ, स्वीकार करते हुए इस काम को किया उसने। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू समझा जाए, जैसे श्योरली ही will come, तो श्योरली यहाँ पर एडवर्ब ऑफ अफर्मेशन की तरह इस्तेमाल हुआ है, यानी कि वो यकीनन या ज़रूर वो आएगा। तो ये श्योरली जो है यहाँ पर एडवर्ब ऑफ अफर्मेशन की तरह इस्तेमाल हुआ है। दूसरे अगर सेंटेंस में देखा जाए, ही सर्टेनली सेड सो, ये सर्टेनली जो है as a adverb of affirmation use हुआ है और ये हम ये, ये बताना चाह रहे हैं कि ये उसने यकीनन उसी ने ऐसा कहा होगा। तो कुछ Adverbs हमने यानी कि Adverbs ऑफ अफर्मेशन कुछ नोट्स किए हैं, जैसे definitely, really, clearly, exactly, truly, doubtlessly and obviously. अब सिंपल Adverbs का सातवां हिस्सा है Adverbs ऑफ नेगेशन, यानी कि इससे हमें नकारात्मक भाव का पता चलेगा और उसको नकारात्मक भाव से देखा जाएगा। एग्जाम्पल के थ्रू समझें, जैसे she never comes here, यहाँ नेवर जो है वो एडवर्ब ऑफ नेगेशन के तौर पे इस्तेमाल हुआ है और बता, बता रहा है कि वो यहाँ कभी नहीं आती।
दूसरा एग्जाम्पल है I this I did this hardly, यानी कि मुश्किल से काम किया है ये मैंने। तो यहाँ पर हार्डली जो है वो Adverbs ऑफ नेगेशन की तरह इस्तेमाल हुआ है। कुछ Adverbs ऑफ नेगेशन हमने यहाँ पर नोट किए हैं, जैसे never, rarely, scarcely, contradictory, invalidly, almost और प्रोबेबली। तो अगर ये वर्ड्स किसी वाक्य या सेंटेंस में मिलते हैं तो वहाँ पर ये Adverbs ऑफ नेगेशन होंगे। सिंपल Adverbs का आठवां हिस्सा है, आठवां पार्ट है Adverbs ऑफ रीज़न। ये हमें किसी सेंटेंस में कारण बताएगा उस काम को करने का या ना करने का कारण जब बताएगा तो ये Adverbs ऑफ रीज़न कहलाएगा। इस सेंटेंस में इसको समझा जाएगा, जैसे I was sick, मैं बीमार था, thus could not go to office, इसलिए ये दस जो है ये इसलिए मैं ऑफिस नहीं जा सका, तो दस यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है Adverbs ऑफ रीज़न के तौर पर। दूसरा एग्जाम्पल देखा जाए, जैसे ही could not pass, वो पास नहीं हो सका, because क्योंकि he did not work hard, उसने मेहनत नहीं की या उसने कठिन परिश्रम नहीं किया, इसलिए वो पास नहीं हो सका। तो ये because जो है वो Adverbs ऑफ रीज़न के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। कुछ जो है Adverbs ऑफ रीज़न हमने यहाँ पर नोट किए हैं, जैसे hence, therefore, so, since, thus, because, consequently, so that, in order to. तो ये जो है वो कुछ Adverbs ऑफ रीज़न है। तो ये हमने Adverbs का पहला पार्ट सिंपल Adverbs पढ़ा और उसके कुछ जो हिस्से हैं, जो पार्ट्स हैं, वो हमने यहाँ पर पढ़े जो कि आठ हैं। अब Adverbs का दूसरा पार्ट पढ़ते हैं। अब हम पढ़ते हैं Adverbs का दूसरा पार्ट यानी कि इंट्रोगेटिव Adverbs. इंट्रोगेटिव यानी कि सवाल, Adverbs यानी कि इंट्रोगेटिव एडवर्ब से किसी भी वाक्य या सेंटेंस में सवाल पूछा जाएगा। जैसे इसको देखा जाए, जैसे how did you do this, तो हाउ जो है यहाँ पर कैसे जो है इंट्रोगेटिव Adverbs इस्तेमाल हुआ है। और यहाँ पर अगर वाक्य का मीनिंग देखा जाए तो निकलेगा how did you do this, तुमने या आपने ये कैसे किया। तो इस तरीके से ये हाउ जो है एक इंट्रोगेटिव Adverbs इस्तेमाल हुआ है। दूसरे एग्जाम्पल में अगर देखा जाए why are you so late, तो यहाँ पर वाई जो है वो इंट्रोगेटिव Adverbs Adverbs इस्तेमाल हुआ है और सवाल पैदा करता है कि आप आ, आप जो है वो लेट क्यों हैं। तो इस तरीके से कुछ इंट्रोगेटिव Adverbs हमने नोट किए हैं, जैसे कि what, which, when, why, who, how, how many. इनसे सवाल होता है तो ये इंट्रोगेटिव Adverbs कहलाएंगे। अब देखिए एडवर्ब का तीसरा पार्ट यानी कि रिलेटिव Adverbs. रिलेटिव Adverbs वो Adverbs होते हैं जो दो वाक्यों को जोड़ने का काम करते हैं या दो वाक्यों के बीच में इस्तेमाल होते हैं दोनों को एक दूसरे से कनेक्ट करने के लिए, जोड़ने के लिए। इसको एग्जाम्पल के थ्रू अगर हम समझें, जैसे I know the reason, मैं हकीकत जानता हूँ, ये एक अलग सेंटेंस है। दूसरा है he he does not come here, वो यहाँ नहीं आता। अब इन दोनों को जोड़ने के लिए मैं हकीकत जानता हूँ, वो यहाँ नहीं आता। अब ये वाई जो इस्तेमाल हुआ है वो रिलेटिव Adverbs बन के इस्तेमाल हुआ है। इससे मीनिंग देखिए क्या हो जाएगा, I know the reason why, मैं हकीकत जानता हूँ वो क्यों यहाँ नहीं आता। तो ये क्यों जब आ गया तो ये एज ए रिलेटिव Adverbs इस्तेमाल हुआ। दूसरे में देखा जाए एक सेंटेंस है he did he did his work, उसने अपना काम किया। You had slept, तुम सो गए थे। लेकिन रिलेटिव Adverbs बीच में आया when, when when क्या हुआ? अब अगर दोनों को देखा जाए तो इसका मीनिंग क्या निकला, he did his work, उसने काम, उसने अपना काम किया, when you had slept, जब तुम सो गए थे। यानी कि उसने अपना काम कब किया, जब तुम सो गए थे। तो ये रिलेटिव Adverbs बन के इस्तेमाल हुए हैं वाई और व्हेन। कुछ Adverbs जो हैं वो रिलेटिव Adverbs हमने यहाँ पर नोट किए हैं, जैसे who, which, that, whom, whose, where, when, what. ये कहीं पर इस्तेमाल होते हैं, बीच में अगर दो सेंटेंसेस के बीच में इस्तेमाल होंगे तो ये रिलेटिव Adverbs कहलाएंगे। तो आज हमने इस वीडियो के ज़रिए Adverbs और उसके काइंड्स पढ़े, जो हमने थोड़े-थोड़े यहाँ पर समझने की कोशिश की है। इनका सही इस्तेमाल या इनको डीप तरीके से समझना, बोलना या लिखना कैसे किया जाएगा, इसको हम आने वाली वीडियोस में कभी फिर समझेंगे।